श्री व्रिंदावन बिहारी लाल की जै सभी वैश्नवों को राधे राधे आज की वीडियो एकाद शीवरत के उपर आधारित है आईए सबसे पहले जानते हैं कि एकाद शीवरत का मूल कारण क्या है सभी वरत अपनी मनो कामनाओं की पूर्ती के लिए होते हैं किन्तु एकाद शीवरत भगवान की पृती के लिए है इस वरत का लक्षे है अधिक भजन शरीर हलका रहे आलस्य ना आवे निद्रा ना आए इसलिए निराहार रहे या केवल जल पीकर अथ्वा फलाहार करके भजन करना चाहिए मूल में भजन है सिर्फ भजन ना की क्या खाएं क्या ना खाएं इसमें उल्जे रहे एकाद शीवरत करने का मूल कारण है भगवान की पृती भगवान का भजन आईए अब हम जानते हैं शट तिला एकाशी के बारे में अपने नाम के अनुरूप यह वरत तिल से जुड़ा हुआ है शट तिला तिल का महतो तो सर्व व्यापक है और हिंदू धर्म में तिल बहुत पवित्र माने जाते हैं मान्यता है कि इस दिन तिलों का दान करने से पापों का नाश होता है और भगवान विश्णू की क्रपा से स्वर्ग लोक की प्राप्ती होती है धार्मिक मान्यता के अनुसार एक समय नारद मुनी भगवान विश्णू के धाम वैकुंट पहुचे वहां उन्होंने भगवान विश्णू से शट्तिला एकाशिवरत के महत्व के बारे में जाना भगवान विश्णू से नारद जी ने शट्तिला एकाशिक के महत्व के बारे में जानने की इच्छा प्रकट की नारज जी के आग्रह पर भगवान विश्णु ने बताया कि प्राचीन काल में प्रत्वी पर एक ब्रहामन की पत्नी रहती थी उसके पती की मृत्यू हो चुकी थी वह मेरी अनन्य भक्त थी और श्रद्धा भाव से मेरी पूजा करती थी एक बार उसने एक महिने तक व्रत रखकर मेरी उपासना की व्रत के प्रभाव से उसका शरीर तो शुद्ध हो गया परन्तु वह कभी भ्रामन एवं देवताओं के निमित अनदान नहीं करती थी इसलिए मैंने सोचा कि यह इस्तरी वैकुंट में रहकर भी अत्रप्त रहेगी अतहा मैं स्वयम एक दिन उसके पास भिक्षा मांगने गया जब मैंने उससे भिक्षा की आचना की तब उसने एक मिट्टी का पिंड उठा कर मेरे हाथों पर रख दिया मैं वह पिंड लेकर अपने धाम लोट आया कुछ समय बाद वह देत्याक कर मेरे लोक में आ गई यहां उसे एक कुटिया और आम का पेड मिला एक खाली कुटिया को देखकर वह घबरा कर मेरे पास आई और बोली कि मैं तो धर्म परायन हूँ फिर मुझे काली कुटिया क्यों मिली तब मैंने उसे बताया कि यह अन्दान नहीं करने तथा मुझे मिट्टी का पिन देने से हुआ है मैंने फिर उसे बताया कि जब देव कन्याएं आप से मिलने आएं तब आप अपना द्वार तभी खूलना जब तक वे आपको शर्तिला एकाशी के वरत का विधान ना बताएं इस्त्री ने ऐसा ही किया और जिन विधियों को देव कन्या ने कहा था उस विधी से शर्तिला एकाशी का वरत किया वरत के प्रभाव से उसकी कुटिया अनधन से भर गई इसलिए हे नारद इस बात को सत्य मानो कि जो व्यक्ति इस एकाशी का वरत करता है और तिल एमम अन्न दान करता है उसे मुक्ती और वैभव की प्राप्ती होती है विशेशकर पूजा में तिलों का विशेश्व महत्व होता है इस दिन तिल का छह प्रकार से उप्योग किया जाता है एक तिल के जल से शनान करके दूसरा पिसे हुए तिल का उबटन करके तीसरा तिलों का हवन करके चोथा तिल मिला हुआ जल पी कर पाचवा तिलों का दान करके छटा तिलों की मिठाई और विंजन बना कर इस दिन विधी पूर्वक भगवान विष्णु का पूजन इस प्रकार करें पहला प्राता काल स्षान के बाद भगवान विष्णु की पूजा करें और उन्हें पुष्प धूप आदी अर्पित करें दूसरा इस दिन व्रत रखने के बाद रात को भगवान विष्णु की अराधना करें साथ ही में रातरी में भगवान का भजन करें और बहतर है जागरन करें इसके बाद द्वाज्शी के दिन प्रातर कहा लूटकर शनान के बाद भगवान विश्णु को भोग लगाएं और पंडितों को भोजन कराने के बाद स्वयन अन ग्रहन करें तो इस प्रकार एक छोटे से प्रयास के द्वारा हमने शट्टिलाइकाश्शी के महत्व उसका मूल कारण उसके पूजन की विधी को आप तक पहुचाने की एक कोशिश करी है आशा करते हैं आप सभी को इसमें रूची आई होगी सभी के मन में भगवान श्री राधा कृष्ण के प्रती प्रेम हो उनका भजन निरंतर भड़े उनसे प्रीती निरंतर भड़े यही आशा के साथ सभी वैश्णवों को पुनह राधे राधे जै जै श्री राधे जै जै श्री राधे जै जै श्री राधे जै जै श्री राधे और भी अन्य काजशी की जानकारी वा उनकी कथा महत्म को जानने के लिए हमारे पेश से जुड़े रहें समय समय पर आपको उचित जानकारी वा लीला वर्णन सुनने को मिलता रहेगा